दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, पटना हाईकोर्ट में कंप्यूटर ऑपरेटर सह टाइपिस्ट के पदों पर भर्तियां निकली। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने कंप्यूटर ऑपरेटर सह टाइपिस्ट के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। पटना हाईकोर्ट की इस भर्ती में आवेदन करने के इच्छुक अभ्यर्थी हाईकोर्ट की official website W W W dot Patna high court dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और आवेदन की लास्ट डेट सात अप्रैल दो हज़ार बाईस रखी गई है। वहीं ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की लास्ट डेट नौ अप्रैल है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना हाईकोर्ट के इस भर्ती अभियान में कुल तीस रिक्तियों को भरा जाना है। इनमें से बारह रिक्तियां अनारक्षित वर्ग के लिए, पांच रिक्तियां शेड्यूल कास्ट के लिए, एक पद और पांच पद ई बी सी के लिए रखा गया है, चार पद बी सी के लिए और तीन पद ई डब्ल्यू एस के लिए है। बड़ी खबर, चौबीस घंटे बाद बढ़ जाएगा बिहार का पारा, चालीस डिग्री तक पहुंचने वाला है तापमान, हो जाए सावधान। जहां बिहार में लगातार पारा बढ़ता जा रहा है। पिछले चौबीस घंटे में दिन में लोगों को काफी गर्मी का एहसास हुआ है। अब बहुत जल्द बिहार में अधिकतम तापमान चालीस डिग्री तक जाने वाला है। ऐसे में सावधान हो जाए क्योंकि लगातार बदलते मौसम से आपकी परेशानी बढ़ सकती है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में सबसे अधिक तापमान उनचालीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। वहीं बांका में पारा उनचालीस दशमलव पाँच डिग्री रहा। इसके साथ ही राजधानी पटना समेत ज्यादातर जिलों में भी तापमान चढ़ता ही जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक के कॉपियों की जांच हो गई पूरी, अब रिजल्ट की तैयारी में जुटा है बोर्ड। जहां बिहार बोर्ड ने इंटर के रिजल्ट जारी करने के उपरांत मैट्रिक के रिजल्ट की तैयारी भी शुरू कर दी है। उम्मीद है कि महीने के अंत तक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि पिछले महीने सत्रह से चौबीस फरवरी के बीच मैट्रिक की परीक्षा हुई थी। आपको बता दें कि बोर्ड द्वारा मैट्रिक की कॉपियों की जाँच के लिए निर्धारित अवधि गुरुवार को समाप्त हो गई। अब बोर्ड की नजरें मैट्रिक के रिजल्ट पर है। आपको बता दें कि बिहार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा में सोलह लाख से अधिक बच्चे शामिल हुए थे। कोविड गाइडलाइन के तहत परीक्षा ली गई थी। पहली पाली में करीब आठ लाख पच्चीस हजार तो दूसरी पाली में आठ लाख इक्कीस हजार परीक्षार्थी पंजीकृत थे। अगली बड़ी खबर, बिहार के आठ जिलों में बनेगा नया बाईपास, चार शहरों में होगा रिंग रोड का निर्माण, बजट हुआ पारित। जब बिहार के पांच शहरों में रिंग रोड बनाए जाएंगे, इसके लिए राजधानी पटना के बाद अब चार अन्य शहरों गया, दरभंगा, भागलपुर व मुजफ्फरपुर में रिंग रोड बनाया जाएगा। इसके अतिरिक्त आठ शहरों में नया बाईपास बनेगा। बिहार के जिन आठ शहरों में नया बाईपास बनाया जाना है उनमें से एक पटना भी है। बता दें कि पटना में एन एच तीन से बिगरापुर के रास्ते करबगिया कृषि फार्म तक नया बाईपास बनेगा। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने गुरुवार को पथ निर्माण विभाग के बजट प्रस्ताव के तहत विधानसभा में इस बात की जानकारी दी है। साल दो हज़ार बाईस तेईस के लिए अंठावन अरब उन्नीस करोड़ दो लाख पचास हजार रुपये का बजट पारित किया गया है।
बड़ी खबर, बिहार में शराबबंदी कानून में संशोधन की तैयारी, विधानसभा में पेश किया जाएगा बिल, जानिए क्या होगा बदलाव। जी हां, बिहार में शराबबंदी को लेकर सरकार अब नरम पड़ती दिख रही है। विधानसभा शराबबंदी कानून में संशोधन का विधेयक पेश किया जाएगा। विधानसभा में बिहार मद्य निषेध और उत्पाद संशोधन विधेयक दो हजार बाईस लाने से पहले विधायकों के बीच इसकी कॉपियां बांटी गई है। आपको बता दें कि नए शराबबंदी कानून में पियक्कड़ों को बहुत छूट दी गई है। इसके मुताबिक कोई व्यक्ति नशे की अवस्था में पाया जाता तो उसे तत्काल गिरफ्तार किया जाएगा। इसके बाद उसे निकट के एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। यहां उसे जुर्माना देना होगा। यदि वह सरकार द्वारा तय जुर्माने का भुगतान कर देता है तो उसे छोड़ दिया जाएगा। जुर्माने न देने पर एक माह का कारावास दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में शराब नहीं तो निरा ही सही, एक अप्रैल से पार्क और जू के गेट पर भी होगी निरा की बिक्री। पटना में इक्यावन नए सेंटर बनेंगे। जी हां, बिहार में शराबबंदी है, सरकार अब विकल्प ला रही है। राज्य में जहरीली शराब से हो रही मौत पर काबू पाने के लिए सरकार निरा स्टॉल को लेकर आ रही है। आपको बता दें कि राज्य के अड़तीस जिलों में निरा का बिक्री केंद्र बनाए जा रहे हैं। पटना में भी इक्यावन नए सेंटर बनाए जा रहे हैं, जहाँ एक अप्रैल से निरा की बिक्री होगी। पटना के चिड़ियाघर गेट के सामने भी बिक्री के केंद्र बनाए जा रहे हैं। पटना में निरा बिक्री के लिए इक्यावन सेंटर बनाए गए हैं। इन सेंटर के माध्यम से ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में अप्रैल के प्रथम सप्ताह से निरा की बिक्री होगी। बड़ी खबर, बिहार में जमीन की रजिस्ट्री से पहले अब थर्ड पार्टी करेगी स्थल का निरीक्षण। विधान परिषद में बोले मंत्री सुनील कुमार, अप्रैल से होगी शुरुआत। जी हां, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन मंत्री सुनील कुमार सिंह ने कहा कि रजिस्ट्री से पहले स्थल निरीक्षण का काम थर्ड पार्टी से कराया जाएगा। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर अप्रैल से इसकी शुरुआत होगी। वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस के मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के बजट पर वाद विवाद के बाद वह विधान परिषद में सरकार का उत्तर दे रहे थे। मंत्री ने बताया कि विभाग पूरी पारदर्शिता काम करने का प्रयास कर रहा है। निबंधन विभाग के ग्यारह नए कार्यालय खोलने का काम प्रगति पर है। अगली बड़ी खबर, बीजेपी ने दिखाई मुकेश सहनी को हैसियत, बोचहा सीट से घोषित किया अपना प्रत्याशी, वी I P की थी सीट। जहां उत्तर प्रदेश में हाल ही में विधानसभा चुनाव में भाजपा को हराने की मुहिम छेड़ने वाले मुकेश सहनी को अब बीजेपी ने हैसियत बताना शुरू कर दी है। बिहार में सहनी की पार्टी वी I P के विधायक के निधन से खाली हुई बोचहा विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव में भाजपा ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। मुकेश सहनी का कोई नोटिस लिए बगैर बीजेपी ने अपने उम्मीदवार का नाम ऐलान कर दिया है। बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति ने कल ऐलान किया कि बेबी कुमारी बोचहा सीट से पार्टी के उम्मीदवार होगी। आपको बता दें कि सीट से मुकेश सहनी की पार्टी के विधायक मुसाफिर पासवान हुआ करते थे, लेकिन उनके निधन से सीट खाली हुई थी। चुनाव आयोग ने यहां उपचुनाव का ऐलान किया है। बीजेपी ने इस सीट से अपना उम्मीदवार उतार दिया है। बीजेपी के स्थानीय नेता पहले से ही कह रहे थे कि बोचहा से अपना उम्मीदवार उतारेंगे। उनका कहना था कि दो हजार बीस के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने अपने सीट विधायक बेबी कुमारी का टिकट काट कर वी I P को यह सीट दी थी, लेकिन मुकेश सहनी ने बीजेपी के साथ धोखाधड़ी की है। ऐसे में अब उन्हें कोई मौका नहीं दिया जाएगा।
बड़ी खबर, बिहार में बिजली सप्लाई का ब्लूप्रिंट तैयार, ग्रामीण इलाकों में चौबीस घंटे मिलेगी बिजली, देर रात पावर कट होने पर भी तत्काल होगा मेंटेनेंस। यह राज्य के लोगों को चौबीस घंटे बिजली सप्लाई देने के लिए डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों ने ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है। इसमें ग्रामीण क्षेत्र को पहली बार शामिल किया गया है, यानी ग्रामीण क्षेत्रों में भी देर रात पावर कट होने पर तत्काल मेंटेनेंस कर सप्लाई कर दी जाएगी। इसके लिए शहरों की तरह ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यरत लाइनमैन को संसाधन उपलब्ध कराने, दो सौ पावर सब स्टेशन बनाने, सभी बड़े शहरों में स्काडा स्थापित करने, अत्याधुनिक तकनीक के सिस्टम लगाने, इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाने का प्रस्ताव है। इस प्रस्ताव पर मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाले डिस्ट्रीब्यूशन रिफॉर्म कमेटी ने मोहर लगा दी है। बड़ी खबर, तीन महीने में तालाब सहित बिहार के सभी जल स्रोत होंगे अतिक्रमण मुक्त, मंत्री रामसूरत राय ने सदन में की घोषणा। जहां बिहार के सभी तालाबों समेत तमाम जल स्रोत अगले तीन माह में अतिक्रमण मुक्त होंगे। दरभंगा के छियालीस तालाबों पर से अतिक्रमण अगले दो माह में समाप्त हो जाएगा। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने गुरुवार को बिहार विधान में प्रश्नोत्तर काल के दौरान यह घोषणा की है। मंत्री भाजपा विधायक संजय राजवानी के सवाल पर यह जवाब दे रहे थे। बड़ी खबर, फुटपाथ दुकानों के लिए अच्छी खबर, पूरे राज्य में बनेंगे वेडिंग जोन, चिन्हित हो रही है जमीन। जहां बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दौरान राज्य के सभी जिलों में वेडिंग जोन के निर्माण की योजना को जमीन पर उतारने में तेजी आएगी। इसको लेकर नगर विकास विभाग विभिन्न विभागों के साथ बैठक कर ऐसी जमीनों को चिन्हित करेगा जहां वेडिंग जोन का निर्माण कराकर फुटपाथी दुकानदारों को स्थायी रूप से रोजगार करने का अवसर उपलब्ध कराया जा सके। राज्य के उप मुख्यमंत्री व नगर विकास मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने गुरुवार को बिहार विधानसभा में यह घोषणा की है। वे पूर्णिया के भाजपा विधायक विजय कुमार खेमका के एक तारांकित सवाल का जवाब दे रहे थे। बड़ी खबर, बिहार में अब ट्रैफिक पुलिस भी कर रही है शराबियों की तलाश, मिले बीस ब्रेथ एनालाइजर। जी हां, पटना पुलिस, ए एल टी एफ, उत्पाद पुलिस के अलावा अब ट्रैफिक पुलिस भी शराबियों को पकड़ रही है। ट्रैफिक पुलिस अब गाड़ी चेक करने के साथ साथ शराब भी चेक कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार शहर के बड़े पोस्ट के साथ ही उनकी रेगुलेशन टीम घूम घूम कर रैंडमली कहीं भी चेकिंग कर सकती है, संदिग्ध व्यक्ति को रोक सकती है, ब्रेथ एनालाइजर लगाकर उसकी जांच कर सकती है। अगर जांच में रिपोर्ट पॉजिटिव मिली तो ट्रैफिक पुलिस को तत्काल लोकल थाना को इसको जानकारी देनी होगी। फिर थाना की पुलिस की एक टीम आएगी और शराबी को अपने कब्जे में लेगी। इसके बाद उस शख्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी। ट्रैफिक एस पी अनिल कुमार ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। शराबियों को पकड़ने की मिली नई जिम्मेदारी के साथ ही पटना के ट्रैफिक पुलिस को एक साथ बीस ब्रेथ एनालाइजर सौंपे गए हैं। इन्हें चौदह अलग अलग टीमों को सौंपा गया है। बड़ी खबर, बिहार के उपभोक्ताओं के लिए बड़ी राहत, बिजली बिल पर नहीं लगेगा ढाई प्रतिशत अतिरिक्त टैक्स। जहां बिहार के मुजफ्फरपुर में शहरी क्षेत्र के बिजली उपभोक्ताओं के लिए राहत की बात है। बिजली बिल पर ढाई फीसदी निगम के अतिरिक्त टैक्स राशि को जो बोझ पड़ने वाला था वह फिलहाल टाल गया है। नगर आयुक्त के आग्रह को विद्युत विनियामक आयोग ने यह कहकर खारिज कर दिया है कि मामला नगर विकास विभाग व वित्त विभाग के बीच विचाराधीन है। जब तक दोनों विभाग संयुक्त रूप से इस पर निर्णय नहीं लेंगे इसे लागू करना उचित नहीं है। इस निर्णय से नगर निगम को सालाना पाँच करोड़ रुपए के वसूली को झटका लगा है। वहीं एक अप्रैल से बिजली बिल के साथ ढाई फीसदी अतिरिक्त टैक्स की राशि जो देना था, इसमें भी लोगों को राहत मिल गई है। अगली बड़ी खबर, बोध गया के बाद नवादा में बनेगा भव्य दार्शनिक स्थल। नवादा में पाँच करोड़ की लागत से खूबसूरत मंदिर का हुआ निर्माण, जल्द होगा उद्घाटन। जी हां, नवादा जिले के हरिश्चंद्र स्टेडियम स्थित गोवर्धन मंदिर में तीन नए मंदिरों का निर्माण कराया जा रहा है। इन्हें सभी का निर्माण दक्षिण भारत के कारीगर कर रहे हैं। इसके निर्माण के बाद मगध क्षेत्र में बोधगया के बाद नवादा का नाम भव्य दार्शनिक स्थल के रूप में अंकित हो जाएगा। मंदिर के चारों तरफ देवी देवताओं को आकर्षक लुक के साथ बनाया गया है। इस तरह का मंदिर दक्षिण भारत में देखने को मिलता है। अब ऐसा मंदिर नवादा में भी देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि इस मंदिर का निर्माण दो हज़ार चौदह से ही चल रहा है। इसे पूरी तरह दक्षिण भारत का लुक दिया गया है। साउथ के कारीगरों ने यहाँ आकर मंदिर का निर्माण किया है। मंदिरों में सभी काम लगभग पूर्ण हो गया है, कुछ नीचे का काम बचा है। जल्द ही इस मंदिर का भव्य उद्घाटन भी किया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले टकराएंगे भारत और पाकिस्तान। एशिया कप में होगा इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला। सत्ताईस अगस्त से श्रीलंका में टूर्नामेंट की शुरुआत। जी हां, एशियन क्रिकेट काउंसिल ने एशिया कप दो हज़ार बाईस की तारीखों का ऐलान कर दिया है। श्रीलंका इस टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। टूर्नामेंट का पहला मुकाबला सत्ताईस अगस्त को होगा, वहीं फाइनल ग्यारह सितंबर को खेला जाएगा। एशियन क्रिकेट काउंसिल की ओर से ट्वीट के जरिए टूर्नामेंट के आयोजन की तारीखों की जानकारी दी गई है। यह टूर्नामेंट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला जाएगा। टूर्नामेंट में भारत और पाकिस्तान के बीच महा मुकाबला भी देखने को मिलेगा। टीम इंडिया एशिया कप इतिहास की सबसे सफल टीम है। आपको बता दें कि अब तक चौदह बार इस टूर्नामेंट का आयोजन किया जा चुका है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके गांव में चौबीस घंटे में कितने घंटे बिजली रहती है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।